ओके, हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट लाइव स्ट्रीम में। वेक्टर्स खत्म हो चुका है, बहुत खुशी की बात है। वेक्टर्स को हम लोगों ने बहुत डिटेल में अध्ययन कर लिया है और वेक्टर्स को इतना अच्छे से पढ़ लिया है कि अब आपको आगे की फिजिक्स पढ़ने में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या होने की गुंजाइश बहुत कम है। अब आपको आगे दिक्कत नहीं आएगी फिजिक्स पढ़ने में, क्योंकि वेक्टर्स को बहुत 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 डिटेल में आप सभी बच्चों ने पढ़ लिया है। तो अब एक काम करिए, आप सभी बच्चे जो हैं, आज की हम लोग नई हेडिंग लेकर के चल रहे हैं, द्विविमीय गति। अब हम लोग द्विविमीय गति के बारे में डिस्कशन करेंगे। Two D motion, two dimension motion, जिसको हम लोग इंग्लिश में टू डी मोशन के नाम से भी जानते हैं। एक बात बताऊं बच्चों, एक विमीय गति आप लोगों ने पढ़ी थी सरल रेखीय गति, सीधी रेखा में गति को हम सरल रेखीय गति बोलते हैं, एक विमीय गति बोलते हैं। आपके पास मान लीजिए ये अक्ष है, चाहे ये एक्स हो सकता है, चाहे ये वाई हो सकता है, चाहे ये जेड हो सकता है। किसी भी एक अक्ष के अंदर गति करना वो एक विमीय गति कहलाता है। जैसे मैं आपको बहुत डिटेल में क्लियर करता हूं, पढ़ रखा है वैसे आप लोगों ने, फिर भी जैसे मान लीजिए ये आपका एक्स है, ये मान लीजिए एक्स है, ये मान लीजिए वाई है और ये आपका जेड है। ये एक्चुअल में इस तरह से है, राइट। ये एक्स अक्ष हो गया, ये वाई अक्ष हो गया, आपकी तरफ है वो जेड अक्ष है। तो मेरा पॉइंट यहाँ पर ये है बेटा कि आप कोई भी एक अक्ष ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपने एक्स अक्ष ले लिया, अगर आपकी वस्तु केवल इस एक अक्ष के ऊपर चल रही है तो वो एक विमा को काम में ले रही है, क्योंकि आपको पता है एक्स, वाई और जेड तीनों क्या है, विमाएं हैं। एक्स अक्ष हो गया, वाई अक्ष हो गया, जेड अक्ष हो गया, ये तीनों विमाएं कहलाती हैं, डायमेंशंस कहलाते हैं। आराम से मेरी बात सुनना, समझ में आएगा। अगर अकेले एक्स में गति हो रही है या अकेले वाई में गति हो रही है या अकेले जेड में गति हो रही है तो उसको हम बोलेंगे एक विमीय गति।
उसे हम बोलेंगे one dimension motion. One dimension motion. अब इसमें भी एक कहानी का ट्विस्ट समझिए। मैं आपसे ये सवाल पूछूं कि एक विमीय गति में विमाएं कितनी होती हैं, तो ये तो क्लियर है। एक विमीय गति में या तो आप एक्स में चल सकते हैं या वाई में चल सकते हैं या जेड में चल सकते हैं। कहने का मतलब आप केवल एक विमा में चल सकते हैं, केवल एक विमा के अंदर चल सकते हैं, आपका केवल एक कोऑर्डिनेट चेंज होना चाहिए। सिंपल भाषा में आपका केवल एक निर्देशांक बदल सकता है, एक निर्देशांक, इनको निर्देशांक भी बोलते हैं। जैसे मान लीजिए मैं आपको बोलूं कि आपकी वस्तु अभी यहां पर वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर है, एक्स अक्ष में वन है, वाई अक्ष में जीरो है, जेड अक्ष में जीरो है। तो किसमें है बेटा अभी वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो में। मान लो ये वस्तु चल करके यहां पहुंच जाती है, अभी हो गया थ्री कॉमा जीरो कॉमा जीरो। तो चेक करिए एक विमीय गति में क्या बदला। एक विमीय गति के अंदर केवल एक अक्ष बदल रहा है और वो अक्ष कौन सा है, एक्स अक्ष है। एक विमीय गति में केवल एक्स अक्ष बदल रहा है, एक एक्स अक्ष के निर्देशांक बदल रहे हैं। ऐसे मान लीजिए आपकी वस्तु यहां पर है जीरो कॉमा दो कॉमा जीरो पर है और यहां से चल करके यहां पहुंच जाती है जीरो कॉमा चार कॉमा जीरो, तो ये भी एक विमीय गति ही कहलाएगी क्योंकि इसके अंदर भी केवल कौन सा निर्देशांक बदल रहा है, वाई निर्देशांक बदल रहा है, राइट। आपकी वस्तु मान लो जैसे यहां चल रही है, यहां चली, यहां चल करके आगे बढ़ी ऐसे, ये पॉइंट है जीरो कॉमा जीरो कॉमा दो और आपकी वस्तु चल के यहां पहुंच गई जीरो कॉमा जीरो कॉमा चार, राइट। हाँ जी, तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा दो से जीरो कॉमा जीरो कॉमा चार पे चलेगी वस्तु। तो यहाँ पे आप चेक कर लें कौन सा निर्देशांक बदला इसका, तो एक्स नहीं बदला, वाई नहीं बदला, केवल एक निर्देशांक बदला, जेड अक्ष। तो आप जेड, जेड अक्ष बोल सकते हैं वैसे, और एक्चुअल में बोले तो यहाँ पे हम बोलेंगे अच्छे से जेड निर्देशांक। तो केवल और केवल कौन से निर्देशांक में चेंज आ रहा है, केवल और केवल आपके जेड निर्देशांक के अंदर चेंज आ रहा है। आराम से समझो, ये भी एक विमीय गति है, ये भी एक विमीय गति, ये भी एक विमीय गति है। एक और ट्विस्ट है, आपकी वस्तु एक्स अक्ष पर चलती चलती सीधी जा रही है और मान लो ये वस्तु इस तरफ जा रही है ऐसे, तो उसको हम एक विमीय गति बोलेंगे या नहीं बोलेंगे? चेक करते हैं। आपकी वस्तु अभी यहां पर थी वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर और आपकी वस्तु यहां पहुंच गई माइनस वन कॉमा जीरो पर। चेक करें अभी इस स्थिति में आपकी वस्तु में कितने निर्देशांक में चेंज आया, कितने निर्देशांक बदले हैं, तो चेक करिए एक्स निर्देशांक वन था और वही एक्स निर्देशांक अब क्या हो गया है, माइनस वन हो गया है। तो केवल और केवल चेंज कौन से निर्देशांक के अंदर आया है, आपको साफ साफ दिख रहा है यहाँ पे चेंज केवल और केवल एक्स निर्देशांक के अंदर आया है। इसका मतलब साफ है कि ये भी एक विमीय गति है। इसका मतलब ये हो गया कि एक विमीय गति में हम कहते हैं कि वस्तु एक अक्ष पर चलती है, पर एक्चुअल में वस्तु पर चलने के लिए दो दिशाएं होती हैं, एक तो उसी अक्ष का पॉजिटिव और एक उसी अक्ष का नेगेटिव। मतलब आपकी वस्तु प्लस एक्स में चल रही है या माइनस एक्स में चल रही है, वो भी एक विमीय गति है, क्योंकि अक्ष तो एक ही चल रहा है। अगर आपकी वस्तु प्लस वाई में है या माइनस वाई में, एक विमीय गति ही कहलाएगी। आपकी वस्तु माइनस जेड में है या फिर प्लस जेड में है, एक विमीय गति कहलाएगी, उससे फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वहां पर अक्ष एक ही है, निर्देशांक को केवल एक ही बदल रहे हैं। तो इसीलिए बहुत अच्छे से ये बात समझाई जाती है, बच्चों को नोट करवाई जाती है कि एक विमीय गति का मतलब होता है कि आपके पास विमा जो है वो केवल एक है, आइदर एक्स और वाई और जेड, या तो एक्स हो सकता है या फिर वाई हो सकता है या फिर जेड हो सकता है। विमा आपके पास केवल एक है, परंतु दिशाएं चलने के लिए आपके पास दो हैं। आप किसी में भी हो, एक्स में है तो आप प्लस में भी जा सकते हैं, माइनस में भी जा सकते हैं, आप वाई में है तो प्लस में भी जा सकते हैं, माइनस में भी जा सकते हैं, आप जेड में है तो प्लस जेड में भी जा सकते हैं और माइनस जेड के अंदर भी जा सकते हैं। क्लियर करिए मुझे कंसेप्चुअली, फटाफट से कमेंट सेक्शन में अभी के अभी बता दीजिए कि आपको एक विमीय गति है कौन से समझ में आया। आपकी कार सीधी सड़क के ऊपर चल रही है, एक विमीय गति है। सोचो अगर मान लो इस वस्तु की जगह आपकी गाड़ी चल रही होती, इस वस्तु की जगह आपकी एम्बेसडर चल रही होती मान लो, तो जब ये एम्बेसडर चल रही है तो इसका वाई अक्ष नहीं बदल रहा, इसका जेड अक्ष नहीं बदल रहा, केवल और केवल इसका एक्स बदल रहा है। इसका मतलब आपकी कार जो है वो कौन सी गति कर रही है, आपकी कार एक विमीय गति कर रही है, वन डायमेंशन मोशन कर रही है। क्लियर? ओके, कमेंट आ गए हैं, इसका मतलब ये कंसेप्ट आपको एकदम कड़क रूप में मक्खन हो ही गवा है, परफेक्टली मक्खन है। अब आते हैं अपन द्विविमीय गति की तरफ, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं टू डायमेंशनल मोशन।
बहुत अच्छे समझना है इसको, ठीक है बेटा, बहुत अच्छे से, क्योंकि Projectile Motion मेन टॉपिक है जो हम आज कवर नहीं करेंगे। प्रोजेक्ट द्विविमीय गति आज लिया जाएगा, प्रक्षेप्य गति हमारी नेक्स्ट क्लास का सबसे खूबसूरत टॉपिक होने वाला है। और इस टॉपिक को अच्छे से पढ़ने के लिए आपको आज की क्लास को एंजॉय करना पड़ेगा, और आज की क्लास को सही समझने के लिए आपके पास वेक्टर के सारे लेक्चर देखे हुए होने चाहिए। इसलिए मैंने वेक्टर आपको इतना डीप में पढ़ाया था, आज आपको पता चलेगा उसकी इंपॉर्टेंस क्या है। मान लो, आराम से देखो, सबको समझ में आएगा। मान लो आपकी वस्तु का एक एक्स निर्देशांक है, आपकी वस्तु यहां पर है पॉइंट पी पर। कहां है आपकी वस्तु? पॉइंट पी पर है, राइट, एक्स वन वाई वन। थोड़ी देर बाद आपकी वस्तु पॉइंट यहां पहुंच जाती है क्यू पर, एक्स टू वाई टू। आप खुद दिमाग लगाएंगे, आपको सब कुछ समझ में आएगा कि आपकी वस्तु इस पॉइंट पर थी तो उसके निर्देशांक मान लो दो कॉमा तीन थे, राइट। आपकी वस्तु चल करके इस पॉइंट पर आ गई और निर्देशांक हो गए चार कॉमा पांच, क्योंकि एक्स अक्ष के अंदर भी चेंज आया। एक्स निर्देशांक पहले दो था, पांच, आ, चार हो गया, और वाई निर्देशांक आपका हो गया चार कॉमा दो। वाई निर्देशांक पहले तीन था, अब चार, अब दो हो गया। तो आपका एक्स निर्देशांक भी बदला है, दो से चार हुआ है, चेक कर लो आप। पहले एक्स निर्देशांक दो था, अब एक्स निर्देशांक चार है। वाई निर्देशांक भी बदला है आपका, पहले आपकी वस्तु का वाई निर्देशांक तीन था और अब आपकी वस्तु का वाई निर्देशांक दो है। तो कहने का मतलब यह है कि आपकी वस्तु जब इस पॉइंट से इस पॉइंट पर आ रही है तो दो निर्देशांक बदल रहे हैं, और जब दो निर्देशांक बदलते हैं, आपकी वस्तु का यहां से यहां तक आने में दो निर्देशांक बदले हैं, तो हम इसको कहते हैं टू डायमेंशन मोशन या फिर द्विविमीय गति। द्विमीय, द्विमीय नहीं, द्विविमीय, क्या बोलते हैं उसको बेटा, नोट करें सभी खटाक से, द्विविमीय गति। इस टॉपिक को समझाने में मुझे बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी क्योंकि सब कुछ आप वेक्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके हो। इसके डेरिवेशन वगैरह बहुत आसान रहेंगे। इसे आप इमेजिन करो ना, आप इमेजिन करो अगर कोई वस्तु, मान लीजिए एक मक्खी को ले लो आप, वो मक्खी जब इस व्हाइट बोर्ड या ये स्मार्ट बोर्ड है, ये मक्खी जब कोई मक्खी ले लो, वो मक्खी इस स्मार्ट बोर्ड के ऊपर चल रही है, राइट। अगर कोई मक्खी इस स्मार्ट बोर्ड के ऊपर चलती है तो उसके कितने निर्देशांक बदलेंगे? आराम से सोचो। अगर कोई मक्खी या कोई वस्तु इस स्मार्ट बोर्ड के ऊपर चल रही है तो उसके कितने निर्देशांक बदलेंगे? मेरे हिसाब से दो बदलेंगे, एक्स और वाई। देखो वस्तु यहां पर होगी, मान लेते हैं ये आपका जीरो कॉमा जीरो है। आराम से फोकस करो बेटा, आराम से फोकस करो, आराम से फोकस करो। पॉइंट ये है, मान लो वस्तु ये जीरो कॉमा जीरो है आपका, ठीक है, यहाँ पे। अब आपकी वस्तु, आपकी मक्खी यहां पर है, तो उसका एक्स में एक निर्देशांक है, वाई में एक निर्देशांक है। जब मक्खी यहां से उड़ करके यहां जाएगी, उड़ना नहीं है चलना है, उड़ने का नहीं चलने का, जब चलेगी तो एक्स और वाई बदलेगा, केवल दो निर्देशांक बदलेंगे, मतलब आपकी मक्खी द्विविमीय गति कर रही होगी, राइट, ठीक है। ऐसे ही मान लेते हैं प्रारंभिक स्थिति पॉइंट पी है x one comma y one, अंतिम स्थिति क्यू है x two comma y two. प्रारंभिक स्थिति के हिसाब से P का स्थिति सदिश आर वन वेक्टर, तो आर वन वेक्टर क्या होगा? बिंदु P का स्थिति सदिश, बिंदु P का स्थिति सदिश। वेक्टर वाला कंसेप्ट नहीं पढ़ा है, नहीं समझ में आएगा। स्थिति सदिश कैसे बनाते हैं अपन? बहुत सिंपल होता है। जिस भी बिंदु की स्थिति दिखानी है हम लोग मूल बिंदु से उस पॉइंट को जोड़ देते हैं, जो वेक्टर बनता है वो कहलाता है स्थिति सदिश। लिखते कैसे हैं इसको? आर वन वेक्टर आपको कहां तक पहुंचाने वाला है? आर वन वेक्टर आपको पहुंचाने वाला है पॉइंट पी तक, मतलब एक्स वन चलना है एक्स में और वाई वन चलना है वाई में, तो इसको इस प्रकार लिखा जाता है x one i cap plus y one j cap. ये सारी बातें वेक्टर के अंदर बहुत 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 डिटेल में पढ़ रखी हैं बिना किसी दिक्कत के। मस्त समझ में आना चाहिए, एकदम मस्त। चलिए अब ये आपकी अंतिम स्थिति है। आर टू वेक्टर क्या कहलाएगा? आर टू वेक्टर कहलाएगा बिंदु क्यू का स्थिति सदिश। क्या बोलेंगे उसको? बिंदु क्यू का स्थिति सदिश। जिसने वेक्टर पढ़ रखा है आज की क्लास को एकदम हलवा लगेगी, बिल्कुल कतई जहर। तो R two vector is equal to क्या हो जाएगा? X two i cap plus y two j cap. दिमाग लगाएं आप खुद अपना। प्रारंभिक स्थिति कौन सी होती है? जहां से शुरू किया, ये प्रारंभिक स्थिति है। वस्तु कहां तक गई? क्यू तक गई, यह अंतिम स्थिति है। प्रारंभिक स्थिति से अंतिम स्थिति की तरफ जो वेक्टर होता है उसे कहते हैं विस्थापन सदिश। पढ़ा था हमने वेक्टर में बहुत डिटेल में। तो विस्थापन सदिश, विस्थापन सदिश कौन सा वेक्टर है आपका? विस्थापन सदिश आपका है delta r vector, right, delta r vector. यहां से शुरू करेंगे, ये इसके पास है, ये इसके पास है, यहां पर मुंडी चेंज हो गई, जहां मुंडी चेंज होती है वो वाला वेक्टर बराबर जहां मुंडी चेंज हुई वो वाला वेक्टर माइनस पहले वाला वेक्टर। जिन बच्चों ने वेक्टर बहुत डिटेल में मेरे साथ पढ़ा था, क्या उनको कंसेप्ट याद आ गया कि हाँ सर आपने ऐसी चीज पढ़ाई थी? और अगर आप इसको सदिश के त्रिभुज संबंधी योग के नियम से करें, ये जिस जिस बच्चे को याद आ गया, किस किस को याद आ गया कि हाँ सर हमने ये चीज बहुत अच्छे से वेक्टर वाले कंसेप्ट में सीखी थी कि किस प्रकार से लिखते हैं, जल्दी से बताओ। एक मिनट का काम नहीं है आज की क्लास खत्म करना। आज की क्लास बहुत छोटी है क्योंकि हम लोगों को सब कुछ पहले पढ़ा हुआ है, इसलिए मैंने कहा था वेक्टर में ध्यान दोगे कंसेप्ट आगे बहुत हलवा लगेंगे। विस्थापन सदिश वाला और उसके पहले वाला वेक्टर के लेक्चर आपने देख रखे होंगे, आपको पता होगा कंसेप्ट कैसे लिखा। और अगर सदिशों के त्रिभुज संबंधी योग के नियम से भी देखें तो जो वेक्टर, अगर तीन वेक्टर त्रिभुज बना रहे हैं तो जो वेक्टर एक के बाद एक है और तीसरा जो विपरीत है, तो जो तीसरा विपरीत है वो इन दोनों के योग के बराबर होता है। देखो वापस से सुनो, त्रिभुज संबंधी योग का नियम क्या कहता है, जो वेक्टर एक के बाद एक है, तीसरा जो उनके विपरीत है वो उन दोनों के योग के बराबर होगा। तो हमने ये चीज कर ली, यहां से डेल्टा आर कितना निकल के आ रहा है, R two vector minus R one vector. और इसी की डायरेक्ट ट्रिक बताई थी मैंने, यहां से चले वापस चले, मुंडी चेंज हो गई, जहां मुंडी चेंज हो रही है वो वाला वेक्टर बराबर होगा जहां मुंडी चेंज हुई माइनस पहले वाला वेक्टर। दोनों ट्रिक आपको वेक्टर वाले टॉपिक में बहुत बढ़िया से समझाई थी। और इसके बाद are to और आर वन का मान रखोगे आप तो यहां से delta r is equal to आ जाएगा x two i cap plus y two j cap minus x one i cap plus y one j cap. द्विविमीय गति है इसलिए केवल दो की बात करेंगे। तो यहां से delta r vector is equal to minus करना बहुत सिंपल है, आई का आई में माइनस होगा तो ये होगा x two minus x one i cap और ये होगा y two minus y one j cap. तो यहां से डेल्टा आर वेक्टर आपका आता है x two minus x one, विस्थापन सदिश है x two minus x one i cap plus y two minus y one j cap. तो यहां से डेल्टा आर वेक्टर आपका हो गया delta x i cap plus delta y j cap. ये हो गया आपका विस्थापन सदिश। देखो चेक करो, समझ में आ गया, कमेंट कर दो फटाफट। This is called as displacement vector.
इसको बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। गजब का पढ़ाते हैं sir, thank you so much Manish. मैं बहुत कोशिश करता हूँ बहुत सिंपल तरीके से करता हूँ, कोशिश करता हूँ बहुत सिंपली आपको समझा दूँ, और सारे कंसेप्ट आपने वेक्टर में मेहनत की है बेटा, इसलिए आपको यहाँ ज़्यादा मजा आ रहा है। बस मैं हमेशा ये बात करता हूँ कि पुराने लेक्चर्स में मेहनत करो, आगे के लेक्चर्स बहुत आसान लगेंगे। अब इसके बाद बहुत सिंपल है, इसके बाद बहुत सिंपल है। विस्थापन सदिश को मैंने वेक्टर वाली कंसेप्ट में तीन या चार दिन दिए थे, बहुत डिटेल में पढ़ाया था। उसका फायदा यह है कि आज मेरी एक घंटे दो घंटे की जो क्लास है वो बीस मिनट में खत्म हो जाएगी। बहुत सिंपल क्लास होगी आज की। विस्थापन सदिश तक की पूरी जर्नी आपको पता है, टॉप लेवल के क्वेश्चंस भी आपने इसके कर रखे हैं, कहां, जहां हमने आपको वेक्टर पढ़ाया था, याद है। तो इसीलिए अगर आपके पास विस्थापन सदिश है तो अब तो आपको जिंदगी में चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। अगर यहां से यहां तक जाने में समय डेल्टा टी लगा हो तो अब आप वेग भी निकाल सकते हैं। वेग क्या होता है? विस्थापन अपन समय। विस्थापन कितना है? डेल्टा आर। समय कितना है? Delta t. कितनी जबरदस्त चीज है यार, करो start. Delta R, delta R कितना है? Delta x i cap plus delta y j cap divide by समय डेल्टा टी। अलग अलग करके लिख दीजिए तो यहां से delta x upon delta t i cap plus delta y upon delta t j cap. अब आप दिमाग लगाइए, एक्स अक्ष में परिवर्तन समय के साथ एक्स अक्ष में वेग कहलाएगा, अजी हलवा है। वाई अक्ष में समय के साथ परिवर्तन वाई अक्ष में वेग कहलाएगा। खट खट खटाक। और आपको अच्छे से पता है डेल्टा आर ये वेक्टर फॉर्म में है। अगर आपको डेल्टा आर का परिमाण निकालना हो मुन्ना, बहुत सिंपल है, याद है डेल्टा एक्स का स्क्वायर प्लस डेल्टा वाई का स्क्वायर। इसी प्रकार आपको अगर v वेक्टर निकालना हो तो ये होगा under root of V x का स्क्वायर प्लस वी वाई का स्क्वायर। तो एक बार विस्थापन को समझ लिया, उसमें समय का भाग लगा लिया, एक बार विस्थापन को निकाल लिया, विस्थापन सदिश निकाल लिया, उसमें समय का भाग लगा दिया, आपको वेग सदिश प्राप्त हो जाएगा। वेग सदिश का परिमाण चाहिए आप ऐसे निकाल लेंगे। और अब वेग सदिश का अगर एकांक सदिश चाहिए तो पूरा वेग सदिश डिवाइड बाय उसका परिमाण, ये कंप्लीट डिवाइड बाय दिस, आपने सब पढ़ रखा है वेक्टर में। अगर आपको विस्थापन सदिश चाहिए, उसका एकांक सदिश चाहिए, तो पूरा विस्थापन सदिश डिवाइड बाय विस्थापन सदिश का परिमाण। दैट्स इट। यस और नो बताइए। मस्त एकदम मजा आ रहा है। चलो अब आपको त्वरण चाहिए। त्वरण होता है वेग में परिवर्तन।
वेग में परिवर्तन की दर। एक मिनट में टॉपिक खत्म हो जाएगा, एक मिनट में। एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन बहुत सिंपल होता है। Acceleration a is equals to delta v upon delta t. V क्या है? V x i cap plus v y j cap. तो डेल्टा v क्या होगा? Delta v x i cap plus delta v y j cap divide by समय डेल्टा टी। दिमाग लगाओ ना कि भाई v x i cap plus v y j cap, इसमें परिवर्तन बराबर इसमें परिवर्तन प्लस इसमें परिवर्तन, सिंपल। यहां से ए वेक्टर कितना आ रहा है? Delta v x upon delta t i cap plus, दिख रहा है सबको, okay, delta v y upon delta t j cap. अब इसका पोस्टमार्टम अलग पेज पे करते हैं। देखिए a vector is equals to delta v x upon delta t i cap, ये क्या है? वेग के एक्स वाले घटक में समय के साथ परिवर्तन की दर। Delta v y upon delta t, ये क्या है? वेग के वाई वाले घटक में समय के साथ परिवर्तन की दर। तो ये कहलाएगा एक्स अक्ष में त्वरण और ये कहलाएगा वाई अक्ष में त्वरण। और अपन ए वेक्टर को इस प्रकार से लिख सकते हैं। और अगर आपको ए वेक्टर का परिमाण चाहिए हो तो वो भी आपके लिए कतई जहर हलवा है, a x square plus a y square, that's it. तो द्विविमीय गति समझाने में दिक्कत नहीं होती कभी भी, द्विविमीय गति समझाने में कभी दिक्कत नहीं होती, बिना किसी दिक्कत के आप द्विविमीय गति समझ सकते हैं। बस आपके पास ये पढ़ा हुआ होना बेहद आवश्यक है, ये चीज पढ़ी हुई होना बेहद आवश्यक है कि वेक्टर की नॉलेज, अगर वेक्टर की नॉलेज नहीं है तो द्विविमीय गति को समझने में बेहद परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। चलिए बच्चों, तो जितने बच्चे यहाँ पे लाइव हैं बताइए कमेंट करके, आपको ये समझ में आ गई कहानी यहाँ तक की? बताओ, परफेक्ट, सही है। तो बेटा ये द्विविमीय गति के सारे फॉर्मूले खत्म, बहुत सिंपल था। द्विविमीय गति का मतलब है आपके कोई भी दो निर्देशांक बदल रहे हों, मैंने एक्स और वाई को लेकर के देख लिया। आपको एक बात और बता दूं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे तीन प्रकार के तल हैं, अगर आप समझने की कोशिश करो, देखो एक्स, ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये जेड अक्ष है। ध्यान से देखना, अगर कोई प्लस में, प्लस एक्स में या माइनस एक्स में चले एक विमीय गति, कोई प्लस वाई माइनस वाई में चले एक विमीय गति, कोई प्लस जेड माइनस जेड में चले एक विमीय गति, कोई इस तल में चले, तल बोलते हैं इसको, दो अक्षों से मिलकर के एक तल बनता है, ये तल नंबर वन है और इसको बोलते हैं एक्स वाई तल। क्यों बोलते हैं इसको एक्स वाई तल, समझो। इसके अंदर कोई भी चल रहा है, कोई भी चल रहा है तो उसके दो निर्देशांक बदलेंगे, एक्स और वाई। जेड अक्ष का निर्देशांक नहीं बदलेगा, वो जीरो ही रहेगा। तो अगर कोई इस तल में है तो उसका एक्स और वाई बदलेगा और उसका जेड कितना होगा, जीरो होगा, और हम बोलेंगे कि वो द्विविमीय गति में है। अगर कोई इस तल में चल रहा हो, इस वाले तल में, तो ये है वाई जेड तल, वाई जेड, ये जेड अक्ष है, तो ये इस वाले तल की बात हो रही है। अगर कोई इस तल में चलेगा तो उसका वाई जेड तल कहलाएगा और इसमें एक्स अक्ष का कंपोनेंट जीरो होगा। तो अगर कोई इसमें चलने की कोशिश करेगा तो उसका एक्स जीरो होगा और कोई अगर इसमें चलेगा तो उसका जेड जीरो होगा। अगर कोई इस तल में चलेगा, इस वाले में, तो उसका एक्स और जेड बदलेगा, इसको बोलेंगे एक्स जेड तल, ये तल तीन है और इसके अंदर वाई बराबर जीरो होगा। तो द्विविमीय गति के लिए जनरली आपके पास तीन तल हो गए, आपका ओरिजिन हो गया बीच में जीरो कॉमा जीरो। अगर आप इस पर चल रहे हैं तो एक्स और वाई बदलेगा, अगर आप ऐसे चल रहे हैं तो वाई और जेड बदलेगा, और अगर आप ऐसे चल रहे हैं तो आपका एक्स और जेड बदलेगा। बताओ समझ में आया? जल्दी से। मेरे पास एक और चीज है जिससे मैं आपको ये टॉपिक क्लियर करवा सकता हूं। Let's have a look here. X Y Z, ये जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो है, इसमें कोई चलेगा एक्स और वाई में चेंज होगा, सही है। इसमें कोई चलेगा ये वाला, तो इसमें एक्स तो जीरो हो गया, वाई और जेड में चेंज होगा। और अगर कोई इसमें चलेगा नीचे वाले सेक्शन में, तो उसका एक्स और जेड में चेंज होगा, एक्स और जेड में चेंज होगा। आराम से फटाफट से देखिए और मुझे बताइए समझ में आया कि नहीं आया।
हाँ जी बताइए, मक्खन हो गया एकदम, नाइस एग्जाम्पल। ओके, अरे तुम्हें एग्जाम्पल देने ही तो बैठे हैं भैया, हमारा काम ही एग्जाम्पल देने का है। X Y X Z, sorry X Y Y Z X Z. अब आराम से घर में डब्बा लेके आओ और उसके साथ खेलो, तुम्हारे को तीनों अक्ष एकदम मक्खन हो जाएंगे। तो द्विविमीय गति का फर्स्ट सेक्शन परफेक्टली फिनिश मेरी तरफ से। अगली क्लास में मैं डायरेक्ट स्टार्ट कर सकता हूं प्रक्षेप्य गति। और मैंने कहा था ना पुरानी मेहनत आगे काम आती है, तो जो हमने वेक्टर में मेहनत की थी वो मेहनत आज हमारे काम आ गई है। अब कल की क्लास में आप पढ़ेंगे Projectile Motion, प्रक्षेप्य गति, very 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 important, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कल की क्लास किसी को मिस नहीं करनी है। मिलते हैं अगली क्लास में। बाय, टेक केयर, ध्यान रखो, खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ाई करते रहो और इसी प्रकार से मेहनत करते रहो। एक जगह एक टॉपिक को ठीक से पढ़ोगे, फ्यूचर में वो टॉपिक आपके काम आएगा। मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद। और हाँ, बैच ज्वाइन नहीं किया है, नंबर है, कॉल करो, एप्लीकेशन इंस्टॉल करो और जल्दी से जल्दी बैच को ज्वाइन करो। बाय बाय, जय हिंद।